हेलो एवरीवन गाइस, कैसे हैं आप सब? Safal 2.0 में आप सभी का स्वागत करता हूं। मैं हूं राहुल अग्रवाल और अब हम डिस्कस करेंगे चैप्टर नंबर टू। तो उम्मीद करता हूं कि जो पहला चैप्टर था जिसमें हमने डिस्कस किया चैलेंजेस ऑफ नेशन बिल्डिंग, वो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। और साथ ही साथ मैं कमेंट्स देख रहा था, फैक्ट्स की दुनिया आप सभी को बहुत ज्यादा पसंद आ रही है। तो फैक्ट्स की दुनिया हम इस पर्टिकुलर चैप्टर में भी कंटिन्यू करेंगे, जो कि अगला लेक्चर होगा उसमें। तो अगला चैप्टर क्या है, जैसा कि आप स्क्रीन में भी देख सकते हो, era of one party dominance. ठीक है, era of one party dominance मतलब कि एक पार्टी जो थी Congress पार्टी की यहां पे बात हो रही है कि किस तरीके से भारत की राजनीति में, इंडिया की पॉलिटिक्स में it was the Congress party that dominated the proceedings. ठीक है, तो ये सारी चीजें हम देखेंगे। पिछले लेक्चर में हमने क्या पढ़ा था भाई, challenges of of new nation, उसके बाद हमने पार्टीशन की समस्या पढ़ी, साथ ही साथ प्रिंसली स्टेट्स का इंटीग्रेशन और रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्टेट्स, ये सब पढ़ लिया है। पहला चैप्टर पूरी तरीके से कवर हमने कर लिया है। अब बारी किसकी है? अब बारी है अगले चैप्टर की, जिसमें हम पढ़ेंगे कि भाई डेमोक्रेसी का जो चैलेंज था भारत के फर्स्ट जनरल इलेक्शन में, सेकंड थर्ड जनरल इलेक्शन में क्या हुआ और कुछ मेजर पॉलिटिकल पार्टीज के बारे में। तो थोड़ा सा याद करने की कोशिश करो कि भाई राहुल सर ने आपको क्या बताया था, तीन क्या क्या चैलेंजेस थे, क्या क्या तीन चैलेंजेस थे। सबसे पहला चैलेंज क्या था? सबसे पहला चैलेंज था देश को यूनाइटेड रखना। ठीक है, देश को यूनाइटेड रखना ताकि देश में किसी भी तरीके से और फूट ना डल जाए। पाकिस्तान तो बन चुका था, एक हिस्सा तो देश का टूट चुका था, और हिस्से ना टूट जाएं। ठीक है, तो इसके लिए हमें प्रिंसली स्टेट्स को इंटीग्रेट करना था और वो हमने देखा कि कैसे हुआ, पिछले क्लास में हमने सब देख लिया। साथ ही साथ हमने रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्टेट्स भी पढ़ लिया कि कैसे इंडिया में राज्यों को लैंग्वेज के आधार पर रीऑर्गेनाइज किया, ये सब भी हमने देख लिया। अब हमारे सामने दूसरी समस्या क्या थी? हमारे सामने दूसरी समस्या थी टू स्टैब्लिश डेमोक्रेसी। हम चाहते थे कि देश में लोकतंत्र लेके आए हम, लोकतंत्र यानी कि एक ऐसा सिस्टम, डेमोक्रेसी यानी कि for the people, of the people, by the people, लोगों का, लोगों के लिए, लोगों द्वारा। ठीक है, ये होती है ना डेमोक्रेसी, आसान भाषा में, सिंपल लैंग्वेज में। तो हम भी चाहते थे कि इंडिया में हम डेमोक्रेसी लेके आए, लेकिन बहुत सारी समस्याएं थी, बहुत ज्यादा। क्या सबसे बड़ी समस्या? सबसे बड़ी समस्या ये थी कि इंडिया में उस समय भारी मात्रा में इलिटरेसी थी, भारत के लोग पढ़े लिखे नहीं थे। तो लोगों को यह समझाना कि इलेक्शन क्या होता है, इलेक्शन में उनको वोट करने के लिए भेजना, ये अपने आप में बहुत बड़ा चैलेंज था। फिर उस समय हमारे पास इलेक्शन कमीशन भी नहीं था जो कि इतने बड़े देश में इलेक्शन करवा सके। अभी तो सब सेट है, उस समय कुछ था क्या? नहीं था। इलेक्शन करवाने में इतने सारे मैन पावर की जरूरत पड़ती है, ट्रेंड ऑफिसर्स की जरूरत पड़ती है, तो उस समय हमारे सामने कुछ भी नहीं था। लोगों के वोटर आईडी कार्ड्स बनवाने पड़े, सबके पहली बार जीरो से शुरू हुआ। अब तो हम रिवाइज करते हैं, उस समय तो सब जीरो से बनाना पड़ा। तो बहुत सारी समस्या हमारे सामने आ गई, ठीक है। So faced with serious challenges, leaders in many countries of the world decided that their country could not afford to have democracy. अब देखो, इंडिया के साथ जो प्रॉब्लम थी, इंडिया नया नया आजाद हुआ था, भारत के साथ में और भी बहुत सारे देश थे जो उस समय नए नए आजाद हुए थे। आ, कोई 47 में हुआ तो कोई 50 में, कोई 52 में, कोई 55 में, कई सारे देश थे। तो इंडिया ने तो चुना कि हम डेमोक्रेसी वाला रास्ता अपनाएंगे, चाहे वो कितना ही कठिन क्यों ना हो, कितना ही मुश्किल क्यों ना हो, भैया डोर तो हम डेमोक्रेसी की ही पकड़ेंगे। लेकिन डेमोक्रेसी जो है ना, खर्चीला सौदा है, सस्ता सौदा नहीं है, ठीक है। क्योंकि डेमोक्रेसी में इतने भारी मात्रा में आपको इतना जोरदार लेवल पे आपको इलेक्शन करवाना है भैया, जो कि आसान है क्या? बिल्कुल भी आसान नहीं है। तो बाकी जो देश थे साथ में, उनमें से कई सारे देशों ने ये मुश्किल रास्ता नहीं चुना और उन्होंने अपने देश में डेमोक्रेसी नहीं चुनी। कुछ लोगों ने अगर डेमोक्रेसी चुनी भी तो वहां पे उन्होंने तानाशाही वाला मॉडल अपना लिया, ठीक है, ताकि वो अपने हिसाब से मैनेज कर सकें। बट इंडिया वालों को पता था, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन लीडर्स को पता था कि भैया चाहे कुछ हो जाए हम तो यही करके रहेंगे, चाहे कितना ही खर्चा हो जाए, चाहे जो हो जाए, ठीक है। बाकी लोगों ने सोचा कि हम अफोर्ड नहीं कर पाएंगे ये, हमारी जनता भी अनपढ़ है, हम अभी ये सब अफोर्ड नहीं कर पाएंगे, ठीक है। So they said that, uh, national unity was their first priority and democracy will introduce differences and conflicts. तो बहुत सारे अलग-अलग देशों का ये मानना था कि डेमोक्रेसी अगर आएगी तो लोगों के बीच में भेदभाव बढ़ जाएगा, लड़ाई झगड़े हो जाएंगे, और हम नहीं चाहते कि हमारे देश में ऐसा हो, इसीलिए अभी हमारी प्राथमिकता, हमारी प्रायोरिटी है यूनिटी। सबसे पहले हम नेशनल यूनिटी पे फोकस करेंगे, उसके बाद देखी जाएगी बाकी चीजें, उसके बाद देखेंगे बाकी सब। अभी सबसे पहले फोकस हमारा सिर्फ और सिर्फ यूनिटी पे रहेगा, डेमोक्रेसी वगैरह हम देख लेंगे, चलो 10 साल बाद देख लेंगे, 15 साल बाद देख लेंगे। ऐसा करके उन्होंने जनता को बेवकूफ बनाते गए कि यार ठीक है, अभी नहीं करते, कुछ साल बात कर लेंगे, अभी हम नए नए आजाद हुए हैं ना, तो जनता को ना मूर्ख बनाते गए। जनता के पास कोई ऑप्शन नहीं था, चाहते तो हमारे वाले भी ये कर सकते थे, बट हमने ये नहीं किया। So many of the countries that gained freedom from colonialism experienced non-democratic rule. ठीक है, ज्यादातर देश जो आजाद हुए वहां पे आपको डेमोक्रेसी नहीं दिखेगी। अ-, अगर मान लो डेमोक्रेसी है भी तो वो असल मायने में ग्राउंड में प्रैक्टिस नहीं की जा रही, जनता को धोखा दिया जा रहा है, बस नाम की डेमोक्रेसी है, ऐसा सिस्टम है। ठीक है। So the conditions in India were not very different, but the leaders of the newly independent India decided to take the difficult path. सीधा सीधा इंडिया में भी स्थिति ऐसी ही थी ना, यहां कौन से भैया कुबेर के खजाने थे, यहां भी गरीबी थी, यहां भी इलिटरेसी थी, यहां, यहां भी बहुत सारे चैलेंजेस थे, ऊपर से बाकी देशों के मुकाबले तो यहां पे पॉपुलेशन भी बहुत ज्यादा थी, तो हमारे सामने समस्याएं किसी से कम नहीं थी बल्कि ज्यादा ही थी। बट हमारे लीडर्स ने, हमारे लीडर्स ने डिफिकल्ट पाथ चुना। Any other path would have been surprising for our freedom struggle was deeply committed to the idea of struggle. सीधी सीधी सी बात है, अगर हम डेमोक्रेसी नहीं चुनते, कुछ और सेलेक्ट करते तो जनता क्या बोलती? जनता सीधा सीधा ये कहती ना कि भाई आजादी की लड़ाई में तो तुमने बहुत बड़ी बड़ी बातें की थी कि जब हम आजाद होंगे तो हम देश में ये लेके आएंगे, लोकतंत्र लेके आएंगे, जनता का राज होगा, फलाना होगा, ढिमकाना होगा, लेकिन जैसे ही आजादी मिली सब भूल गए, सब भूल गए। अब तुम्हें पावर चाहिए, अब तुम्हें डेमोक्रेसी नहीं चाहिए। सो इस वजह से जनता का जो भरोसा है वो सरकार से उठ जाता, वो हमारे लीडर से उठ जाता। और अगर आजादी मिलते ही जनता का भरोसा उठ जाए ना तो बहुत गलत होता है ये, क्योंकि एक बार जनता का भरोसा शुरू में ही उठ गया तो बाद में अगर आप कुछ अच्छा भी करोगे ना तो जनता आपको सपोर्ट नहीं करेगी। ठीक है, सो फ्रीडम स्ट्रगल के दौरान जो हमने सपने देखे थे, जो बातें की थी, हमने उन्हीं चीजों को फॉलो करने का भी डिसाइड किया। So our leaders were conscious of the critical role of politics in any democracy. भाई राजनीति बड़ी कुत्ती चीज है, गंदी चीज है, बोलते हैं ना कि भाई पॉलिटिक्स बहुत डर्टी गेम है, बट हमारे लीडर्स ने पॉलिटिक्स को ना किसी तरीके से मतलब परेशानी के रूप में नहीं लिया। हमारे लीडर्स ने पॉलिटिक्स को एक अपॉर्चुनिटी की तरह लिया कि भैया पॉलिटिक्स एक ऐसा मौका हमें प्रदान करेगा जिससे कि हम लोगों की समस्याओं को सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो हमारे जो लीडर्स थे वो बहुत ही ज्यादा कॉन्शियस थे कि पॉलिटिक्स जो है वो मतलब उसका क्या रोल होगा किसी भी डेमोक्रेसी में। उन्हें पता था कि अगर हम डेमोक्रेसी देश में लेके आते हैं तो भैया बड़े हाई लेवल पे राजनीति भी देश में चलेगी, बिल्कुल पता था, ठीक है। So they did not see politics as a problem, they saw it as a way of solving the problems. So while competition and power are the two most visible things about politics, the purpose of political activity is and should be deciding and pursuing public interest. ठीक है भाई, किसी भी पॉलिटिक्स में अगर आप बात करो तो पॉलिटिक्स में क्या होता है? कंपटीशन होता है। दो पार्टियाँ लड़ रही हैं, दस पार्टियाँ लड़ रही हैं कि चुनाव कौन जीतेगा, सरकार में कौन आएगा, पावर किसके हाथ में होगी, सत्ता किसके हाथ में होगी, है ना। तो पॉलिटिक्स में ज्यादातर हम ये दो ही चीजें देखते हैं ना, एक तो कंपटीशन, एक पावर। बट पॉलिटिक्स की असली, पॉलिटिक्स की असली जो मतलब, अ, ऑब्जेक्टिव है, जो उसका पर्पस है, वो जनता का हित होना चाहिए। पॉलिटिक्स का पर्पस कभी भी ये नहीं होना चाहिए कि तुम्हें सत्ता में बैठना है, तुम्हें सत्ता हासिल करनी है, तुम्हें सत्ता की लालसा है, ठीक है। उसका हमेशा मकसद होना चाहिए कि तुम जनता के लिए क्या कर रहे हो, है ना। How are you pursuing national interest. भाई जनता तुम्हें इतनी आशा भरी निगाहों से देख रही है यार आजादी के बाद, सीधी सीधी सी बात है ना, जनता त्रस्त हो चुकी थी अंग्रेजों से, अब आजाद हुए हो, जनता चाहती है कि तुम वो सब चीजें करो जो इतने सालों से सपना तुमने दिखाया है, ठीक है। तो अगर अब तुम पॉलिटिक्स का यूज सत्ता हासिल करने में लग जाओगे तो फिर जनता का भरोसा टूटेगा, ठीक है। तो ये रूट हमारे लीडर्स ने डिसाइड किया कि भाई हम पॉलिटिक्स जरूर करेंगे, राजनीति जरूर करेंगे, लेकिन हमारी जो राजनीति होगी उसका मेन एम क्या होगा? जनता का हित, नेशनल इंटरेस्ट। उसका मेन एम कभी भी सत्ता हासिल करना नहीं होगा, ऐसा जनता को हमारे लीडर्स ने भरोसा दिलाया। अब आपको यहाँ पे कुछ बेसिक फैक्ट्स बता देता हूँ जो इस बुक में भी दिए हुए हैं और जो हम आगे फैक्ट्स की दुनिया में भी अगली क्लास में डिस्कस कर लेंगे, पेज वाइज जब डिस्कस करेंगे, ठीक है। The Constitution was adopted on 26 November 1949 and signed on 24 January 1950. It came into effect on 26 January 1950. हमारा कॉन्स्टिट्यूशन किस दिन बना था अगर आपसे कोई पूछे, आंसर क्या होगा? 26 नवंबर 1949। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन साइन कब हुआ? आंसर क्या होगा? 24 जनवरी 1950। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन लागू कब हुआ? आंसर क्या होगा? 26 जनवरी 1950, जिस दिन हम रिपब्लिक डे मनाते हैं, ठीक है।
Election commission of India was set up in January 1950। Sukumar Sen जो थे वो हमारे पहले चीफ इलेक्शन कमिश्नर बने। तो ये नाम याद रखना, एमसीक्यूज में ये पूछा जाएगा, आपके CUET एग्जाम में बहुत काम आएगा, ठीक है। सो इलेक्शन कमीशन भारत में पहली बार 1950 जनवरी में बना। तो अब आप चैलेंजेस खुद ही समझ सकते हो। अगले साल चुनाव होगा इंडिया में 2024 में। अब तो इलेक्शन कमीशन को बने भैया 50 में बना था, है ना, तो 50 और 23 73 साल हो गए, 74 हो जाएँगे अगले साल। तो अब तो इलेक्शन कमीशन को बने 74 साल हो गए, बट उसके बाद भी इलेक्शन कराना मजाक नहीं है। आज भी इलेक्शन होता है तो कुछ ना कुछ गड़बड़ियाँ होती रहती हैं, क्योंकि इतना बड़ा भारत देश है। तो सोचो यार, खुद सोच लो, मैं कुछ नहीं बता रहा, मैं कुछ नहीं पढ़ा रहा, मैं कुछ बताऊँगा ही नहीं, कुछ यहाँ पे लिखा भी नहीं है। खुद सोचो कि जब आज 74 साल के सारे के सारे एक्सपीरियंस के बाद आज तो पूरी मशीनरी बनी हुई है ना, वो जो खांचा है वो बना हुआ है, बस हर बार उसमें नया मिक्सचर डालना होता है। उस समय तो ये खांचा ही नहीं बना था, ये इलेक्शन कमीशन ही नहीं बना था। साथ ही साथ हमें यह भी डर था कि हम जो ये करने जा रहे हैं डेमोक्रेसी का एक्सपेरिमेंट, वो सक्सेसफुल होगा भी कि नहीं, क्योंकि लोग तो हमारा मजाक उड़ा रहे थे। क्योंकि इंडिया ने क्या चूज किया था? इंडिया ने चूज किया था यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइज। क्या होता है इसका मतलब? इसका मतलब होता है कि भारत में हर कोई एक एज के ऊपर का व्यक्ति वोट कर सकता है। तो उस समय वोटिंग की एज थी 21 साल। 1989 में उसको चेंज किया गया और 18 किया गया, ठीक है। अभी 18 साल है ना वोटिंग की एज, उस समय 21 साल थी। तो ये ध्यान रखो कि इंडिया ने यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइज का मॉडल अपनाने का सोचा तो बहुत सारे लोगों ने मजाक उड़ाया, इंडिया में ही लोगों ने मजाक उड़ाया कि जिस देश की जनता को एबीसीडी तक नहीं आती वो वोट क्या खाक करेगी, और ऐसे लोग अगर वोट करेंगे भी तो ऐसे लोगों के वोट का फायदा क्या। ऐसे करके बहुत सारे क्रिटिसिज्म्स हमारे सामने थे। तो हमारे लीडर्स भी इस चीज के प्रेशर में थे कि अगर ये सक्सेसफुल नहीं हुआ तो, अगर ये फेल हो गया ये सिस्टम तो, अगर हमारा एक्सपेरिमेंट नहीं चला तो क्या होगा, ठीक है। सो इन सारी चीजों को ना थोड़ा सा माइंड में सोचो। मैंने आपको क्या बोला था कि मेरी क्लास में मैं आपको पहुँचा दूँगा 1950 में, तो आपका माइंड वहाँ चला जाना चाहिए कि हाँ यार कैसा रहा होगा उस समय जब पहला इलेक्शन करवाया गया होगा, क्या माहौल रहा होगा, क्या सीन रहा होगा, क्या सिनेरियो रहे होंगे, क्या-क्या चैलेंजेस रहे होंगे। ठीक है, 15% एलिजिबल वोटर्स जो थे वो पढ़े लिखे थे। अब आप, आपके सामने बस फैक्ट रख रहा हूं, खुद सोच लो, समझाने का कुछ है ही नहीं। सिर्फ 15%, मतलब अगर 100 लोग वोट करने जा रहे हैं तो 100 में से 15 लोग पढ़े लिखे थे, बाकी 85% इलिटरेट थे। अब उन 85% को यह बोलना कि जा बेटा वोट करके आ, पहले तो वो पूछेगा कि क्या होता है वोट, मैं किसको वोट करूंगा, वोट करने के बाद क्या होगा, कुछ पता ही नहीं ना उसको तो। ठीक है, तो कितना बड़ा challenge. Most of the country's population was suffering from गरीबी, भूखमरी, पेट में कुछ था ही नहीं, कुछ भी नहीं। ठीक है, तो जनता तो यही बोलेगी ना, भाई दो वक्त की रोटी तो पहले दे दे, वोट करवा रहा है मुझसे, पहले मैं वोट करूं, खाना तो मुझे मिल नहीं रहा है ना। कितना बड़ा challenge. Lack of means of communication and technology. आज तो भैया 24 घंटे सोशल मीडिया चल रहा है, वहां पे अगर पार्लियामेंट कुछ सोचती भी है तो हमारे पास आ जाता है कि पार्लियामेंट ये सोच रही है। उस समय तो कुछ था ही नहीं। बचपन से सुनते आ रहे हैं भैया हम तो कहानी कि तेरे पापा बचपन में जाते थे गांव, तो दादी जो है वो 4 दिन का खाना लेके जाती थी साथ में, क्योंकि शहर से गांव पहुंचने में 4 दिन लगते थे बैलगाड़ी में। हम तो बचपन से ये कहानी सुनते आ रहे हैं ना कि जहां तुम आज कार से 15 मिनट में पहुंच जाते हो, हम तो बैलगाड़ी से 1.5 दिन में पहुंचते थे, क्योंकि साधन नहीं था, सड़कें नहीं थी, टेक्नोलॉजी नहीं थी, कम्युनिकेशन की कोई सुविधा नहीं थी उस समय, टेलीफोन्स वगैरह भी नहीं थे। बहुत जो एकदम अल्ट्रा रिच हैं वो यूज करते थे, आम आदमी तो करता ही नहीं था। अरे वो तो बहुत पुरानी बात है, ये तो 1950 की बात है। जिस गांव में मैं रहता था वहां तो 1995 तक लोगों के घर में फोन नहीं हुआ करते थे, 50 तो बहुत दूर की बात। ठीक है, सब देखा है मैंने, ये गरीबी सी गरीबी वाली सिचुएशन सब देखी है, तो मैं इमेजिन कर सकता हूं कि उसके 50 साल पहले क्या, क्या होता होगा। ठीक है, तो अब सोचो आप, ये सब आपको बताया जा रहा है ताकि आप इमेजिन कर पाओ कि उस समय कितना बड़ा चैलेंज हमारे सामने था इलेक्शन करवाने का। बत्तीस सौ thirty two hundred MLAs and four eighty nine parliamentary seats were to be elected by 17 crore voters. ठीक है, तो टोटल 17 करोड़ के आसपास वोटर्स थे, उसमें से 15% पढ़े लिखे थे और 3200 एमएलएस के लिए वोट करना था और 489 एमपीज के लिए उन्हें वोट करना था। So the constituencies were to be determined. अब देखो, इंडिया में आज 543 लोकसभा सीटें हैं, ठीक है, तो ये डिसाइडेड है कि भाई कौन सी सीट कहां है, कितने स्टेट में कौन-कौन सी सीटें हैं। उस समय तो कुछ था ही नहीं, कुछ भी नहीं था। ये सब मतलब यार जो जो भी आज है वो सब बनाया जाना था उस समय। बस इतना सोच लो कि जो जो भी आज है वो सब उस समय बनाया गया था। तो ये कितना बड़ा अपने आप में चैलेंज था। Nearly 3 lakh people have been trained, constituencies were demarcated, यानी कि कॉन्स्टिट्यूएंसीज को बनाया गया, वोटर लिस्ट प्रिपेयर की गई जो भी 21 साल से ऊपर का था उसके लिए, and the election campaign started in the country. So 3 lakh लोगों को ट्रेन किया गया ताकि वो लोगों की हेल्प कर सके इलेक्शन के प्रोसेस में। कॉन्स्टिट्यूएंसीज बनाई गई, वोटर लिस्ट तैयार की गई। अब एक समस्या ये आई कि वोटर लिस्ट में महिलाओं के नाम ही नहीं आए। वोटर लिस्ट बनी, सुकुमार सेन के पास पहुंची, इलेक्शन कमीशन के पास पहुंची, इलेक्शन कमीशन देख रहा है, इसमें तो लिखा है भाई रिंकू की चाची, उसमें तो लिखा है चुन्नू की मम्मी, उसमें तो लिखा है भाई टप्पू के मम्मी। बस महिलाओं ने अपने नाम ही नहीं बताए हुए थे, अपने बच्चों के, अपने पतियों के नाम से उनको पूछा, आ, प-, मतलब एक तरीके से उनकी पहचान हो रही थी, है ना। कितना बड़ा चैलेंज था ये, कितना बड़ा चैलेंज था ये। क्योंकि गांव में आज भी अगर आप देखोगे ना, गांव में आज भी लोग अपने घर की महिलाओं का नाम नहीं बताते। आज भी अगर आप देखोगे तो महिलाएं भी नहीं बताती, वो अपने आप को, हाँ भाई मैं इसकी पत्नी हूं, त्रिलोचन की पत्नी, चंकी की बुआ, इस तरीके से संबोधित करते हैं, ठीक है। तो जब आज भी ये सिनेरियो कई कई जगह में है तो उस समय तो आप इमेजिन कर सकते हो। So one Indian editor called it the biggest gamble in the history. एक इंडियन एडिटर ने बोला कि ये तो बहुत बड़ा जुआ है भैया, बड़ा जुआ चल रहा है, ये तो बहुत बड़ा गैम्बल है जो भारत लेके लेने जा रहा है। गैम्बल किस चीज को बोला? इंडिया के डेमोक्रेसी के फैसले को, यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइज के फैसले को, कि भाई इतने अनपढ़ लोगों से वोटिंग करवा रहे हो, नहीं चलेगा, चलेगा ही नहीं, फेल हो जाएगा। A magazine named Organizer wrote that Jawaharlal Nehru, while alive, will see and regret that universal adult suffrage in India was a failure. Organizer नाम की एक मैगजीन थी, उसने क्लियर कट ये रिपोर्ट किया भैया कि जवाहरलाल नेहरू जो है ना अपने जीते जी देख के जाएँगे कि इंडिया में ये यूनिवर्सल अडल्ट सफरेज का फैसला कितना बड़ा रिग्रेट था। मतलब वो <laughs> मतलब ये जो मैगजीन थी ये इतनी कॉन्फिडेंट थी कि नेहरू जो है वो रिग्रेट करेंगे ही करेंगे क्योंकि ये कितना गलत फैसला है, ठीक है। नाउ इंडिया का फर्स्ट इलेक्शन हुआ, कब हुआ? अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन में शुरू हुआ और फरवरी उन्नीस सौ बावन तक चला, ठीक है। लेकिन उसके बाद भी इंडिया के इलेक्शन को, फर्स्ट इलेक्शन को उन्नीस सौ बावन का इलेक्शन कहा जाता है। तो बहुत सारे बच्चे अभी भी कंफ्यूज होते हैं कि सर जब इलेक्शन, आ, की शुरुआत तो इक्यावन से हुई थी तो बावन का इलेक्शन क्यों कहते हैं? तो उसका रीजन यह है बच्चों कि ज्यादातर इंडिया के हिस्सों ने, ज्यादातर इंडिया के पार्ट्स में इलेक्शंस जो थे वो बावन में हुए थे। शुरुआत हो गई थी इक्यावन में, कुछ जगह में वोटिंग हो गई थी, लेकिन ज्यादातर वोटिंग, ज्यादातर इलेक्शन की प्रक्रिया उन्नीस सौ बावन में, जनवरी फरवरी के महीने में। इस वजह से उन्नीस सौ बावन का इलेक्शन कहा जाता है। So because in most places elections were held in 52, therefore they were called the 1952 elections. Election हुआ, बहुत बेहतरीन तरीके से इलेक्शन हुआ, डेमोक्रेसी भारत में जबरदस्त तरीके से इंस्टॉल हो गई, बढ़ चढ़ के लोगों ने इलेक्शन प्रोसेस में पार्ट लिया। भाई लोगों को अभी तक वोट करने का अधिकार नहीं मिला था, अंग्रेजों ने थोड़ी दिया था सबको। पहली बार लोग वोट करने घर से निकल रहे थे, पहली बार लोग वोट करने घर से निकल रहे थे बड़े ही उत्साह के साथ, बड़े ही जोशो खरोश के साथ कि चलो ठीक है, हमें पता नहीं है, हमें ज्यादा नॉलेज नहीं है चीजों की, बट ठीक है वोट तो करके आएँगे।
ठीक है, तो सबके मुंह पे ये बहुत बड़ा तमाचा पड़ा था। जितने लोग भी वेट कर रहे थे कि ये फेल हो जाएगा, सबके मुंह पे तमाचा था, बिकॉज ये सक्सेसफुल रहा था। ठीक है, सो डेमोक्रेसी सक्सेसफुली भारत में स्टैब्लिश हुई, लोगों ने इंथुजियास्टिकली पार्टिसिपेट किया और साथ ही साथ कैंडिडेट्स जो थे, जो चुनाव लड़ रहे थे, वो भी बड़े ग्रेसफुल थे डिफीट में। ऐसा नहीं था कि जो हार गया वो रो रहा है और बोल रहा है कि अरे ये तो गलत तरीके से हार गया मैं और ऐसा हुआ वैसा हुआ। जो जीत गया वो खुश था, जो हार गया वो अपनी गलती एक्सेप्ट कर रहा था। बड़े मैच्योरिटी से, बड़े ही परिपक्व तरीके से भारत का पहला चुनाव हुआ। ऐसा लगा जैसे कि मानो हम कितने सालों से इलेक्शन करवा रहे हैं। ठीक है, The Indian people carried out this election experiment well and all the critics were silenced. जितने लोग जो भौंक रहे थे, अरे नेहरू रिग्रेट करेंगे, अरे डेमोक्रेसी फेल हो जाएगा, अरे ये, अरे वो, चुप चुप चुप, सब चुप। So in the elections Congress ने 364 सीटें जीती आउट ऑफ 489। तो ये है इस चैप्टर का नाम, One Party Dominance. मतलब 489 में से 364, भाई साहब ये लगभग 70-80% सीटें तुम ही जीत गए, बाकियों के लिए क्या छोड़ा तुमने? कुछ नहीं। तो इस चैप्टर में आप यही पढ़ोगे कि क्यों कांग्रेस पार्टी डोमिनेट कर रही थी भारत के पॉलिटिक्स को, क्या रीजन था कि कांग्रेस पार्टी ही सबसे ज्यादा सीटें जीत रही थी। ठीक है, और साथ ही साथ कांग्रेस जो है वो सिंगल लार्जेस्ट पार्टी बनी और इस वजह से कांग्रेस का जो लीडर था यानी कि जवाहरलाल नेहरू, वो देश के प्रधानमंत्री बने। जैसे कि आज देश में बीजेपी के पास सबसे ज्यादा सीटें हैं तो नरेंद्र मोदी पीएम है। सेकंड लार्जेस्ट पार्टी थी कम्युनिस्ट पार्टी जिसकी 16 सीटें थी। जवाहरलाल नेहरू देश के पहले प्राइम मिनिस्टर बने। तो आप ये देख लो कि एक तरफ कांग्रेस है, कितनी सीटें? 364, और दूसरी तरफ सीपीआई यानी कि कम्युनिस्ट पार्टी कितनी सीटें? 16। कोई तुलना है? कोई कंपटीशन है? नहीं है, कोई कंपटीशन नहीं, कोई तुलना नहीं। कहां 364, कहां 16 भाई। इंडिया पाकिस्तान का जो मैच हुआ ना अभी, इंडिया 356, पाकिस्तान 128, बस वैसे ही था, कोई तुलना नहीं। 228 रन से हार गए। कोहली ने अकेले ने 122 बनाए, पाकिस्तान 128 बनाई। बताओ कोई तुलना है? कोई तुलना नहीं। सेम हाल यहां था। So in the elections of 52 where the Congress got 364 seats, the second largest party could won only 16. और ये क्यों हुआ, क्या रीजन था?
भाई Congress पार्टी कोई छोटी मोटी पार्टी तो थी नहीं, 1885 से बनी हुई पार्टी थी। आजादी की लड़ाई में बहुत बड़ा रोल रहा Congress पार्टी का, ठीक है। जब हम आजादी की लड़ाई लड़ रहे थे तब सब के सब भारत में ऐसा था कि हर कोई Congress पार्टी का ही हिस्सा है, Congress ने सबको अपने आप में समा लिया था, ठीक है। और लोगों के मन में Congress की ये इमेज बन गई थी कि भाई Congress ने ही भारत को आजादी दिलाई है, बात खत्म, एज सिंपल एज that. Bharat को आजादी किसने दिलाई? अरे किसने दिलाई? किसने दिलाई? Congress ने। किसने दिलाई? Congress ने। लोगों के माइंड में ये चीज चिपक चुकी थी। अब जो पार्टी इतने सालों से देश को आजाद कराने में लगी है, अब फाइनली जब आजाद हो गया देश और वो पार्टी चुनाव लड़ेगी तो जनता उसको वोट कैसे नहीं देगी भाई? बिल्कुल देगी। So biggest and oldest party, जिसका फायदा Congress को मिला। Congress was the only party whose organisation was spread all over the country. अब आप ये देखो ना, मैं ये नहीं कह रहा कि जब इलेक्शन हुए तब Congress के अलावा और पार्टियां नहीं खड़ी हुई थी, बहुत सारी पार्टियां थी इंडिया में जो कि उस समय नई नई बनी थी या फिर चार पांच साल दस साल पहले बनी थी, तो उन्हें मेहनत करनी पड़ी। उनके कार्यकर्ता देश के हर जगह में फैले हुए नहीं थे। Congress को यह मेहनत नहीं करनी पड़ी क्योंकि Congress तो ऑलरेडी आजादी के समय से ये काम करते आ रही थी ना भाई। Non cooperation movement, civil disobedience movement, quit India movement जो इंडिया में चल रहा था, जिसकी लीडरशिप Congress पार्टी कर रही थी, तो उन्होंने ऑलरेडी देश के कोने कोने में अपना ऑर्गेनाइजेशन फैलाया हुआ था, तभी तो जनता का सपोर्ट था। तो Congress के लिए ये इलेक्शन काफी इजी हो गया क्योंकि उनका सब किया हुआ था इतने सालों से, बस अब तो वोट देना था लोगों को, लोगों ने दे दिया। लेकिन वहीं बाकी पार्टी जो नई नई बनी थी उनका ऑर्गेनाइजेशन उतना स्प्रेड नहीं था, उनकी जड़ें उतनी मजबूत नहीं थी, इस चक्कर में उन्हें कोई खास सफलता नहीं मिली, ठीक है। So legacy of the freedom struggle, then उसके बाद इन सारी चीजों के बाद जो लीडर्स थे, चाहे नेहरू देख लो, चाहे सरदार पटेल देख लो, ठीक है, तो ये भी बड़े ही पॉपुलर लीडर्स थे, करिश्मेटिक लीडर्स थे। जैसे कि अभी देश में नरेंद्र मोदी की पॉपुलैरिटी है, उस समय तो शायद उससे भी कहीं ज्यादा नेहरू की पॉपुलैरिटी होगी क्योंकि उस समय आजादी मिली थी, ठीक है, तो उसका भी फायदा Congress को मिला। Then उसके बाद support of all classes and inclusion of all ideology, चाहे अमीर हो चाहे गरीब हो चाहे किसी भी कास्ट का हो, भाई Congress को उस समय हर कोई सपोर्ट कर रहा था, हर कोई Congress को सपोर्ट कर रहा था, चाहे कुछ करे ना करे अपनी जिंदगी में, लेकिन Congress को तो सपोर्ट वो कर ही रहा था, ठीक है। तो ये सारी चीजें Congress पार्टी के फेवर में गई और इस वजह से Congress जीती। So the rule of Congress in India was similar to the dominance of one party, but इसकी स्पेशलिटी क्या थी?
अगर आप देखोगे तो ऐसा नहीं था कि इंडिया में सिर्फ कांग्रेस जो डोमिनेट की है वो दुनिया में और कहीं किसी देश में किसी और पार्टी ने नहीं किया। बहुत सारे एग्जाम्पल हैं जहां पे और भी अन्य देशों में और पार्टीज ने ऐसा डोमिनेट किया है जैसा कांग्रेस ने किया है। बट यहां पे एक खासियत थी कांग्रेस पार्टी की, और वो खासियत ये थी कि ये जो डोमिनेंट, ये जो डोमिनेंस था ये लीगल तौर पे सही तरीके से आया था, डेमोक्रेसी स्टैब्लिश करने के बाद आया था, गलत तरीके से नहीं आया था। बहुत सारे देशों में अगर आप देखोगे तो लोग गलत तरीके से सत्ता हासिल करते हैं और डोमिनेट करते हैं। यहां वैसा नहीं था, यहां जनता का जेन्युइन सपोर्ट था, रियल सपोर्ट था, ठीक है। So the people had given the Congress a chance to rule for so many years by electing them. It was completely different from other countries, जैसे कि क्यूबा, चाइना, सीरिया, जहां पे सिर्फ एक ही पार्टी का रूल होता है, या फिर म्यांमार, बेलारूस, जहां पे मिलिट्री का रूल चलता था, ठीक है। So the situation in India was different and the dominance was established through democracy, which shows the popularity of Congress. भाई जब जनता आपको मौका दे रही है ना डोमिनेट करने का, जनता खुद आपको अलाउ कर रही है कि जाओ, छा जाओ, जा पुत्र छा जा, तो फिर बात अलग होती है। हिटलर ने भी डोमिनेट किया था जर्मनी में। हिटलर की स्पीच देखा है कभी भी? हिटलर की किसी भी स्पीच का वीडियो देखना, जहां तक नजर जाएगी वहां तक आदमी दिखेंगे। उनके सामने तो हमारे नेताओं की रैलियों में कोई भीड़ नहीं होती उसके कंपैरिजन में। बट वो डोमिनेंस, वो जो डोमिनेंस था वो जबरदस्ती का डोमिनेंस था, लोगों को डरा के धमका के किया गया डोमिनेंस था। यहां ऐसा नहीं था, यहां जनता के पास पूरा मौका था, वो कांग्रेस को वोट ना करती, किसी और पार्टी को वोट करती, लेकिन जनता ने खुद कांग्रेस को सपोर्ट किया। So the Congress party became a social and ideological coalition. It merged different social groups along with their identity holding different belief. तो बेसिकली कांग्रेस पार्टी इंडिया के पॉलिटिकल सिस्टम को कांग्रेस सिस्टम कहा जाने लगा, क्योंकि कांग्रेस ही सब कुछ थी। हर तरीके की सोच का व्यक्ति कांग्रेस में ही मिल जाता था। तो कांग्रेस का जो एक बेस था ना, वो ऐसा हो गया था कि भाई या तो वो हिंदुस्तानी है या तो कांग्रेसी है। <laughs> मतलब बात ऐसी हो गई थी कि वो हिंदुस्तानी तो है ही क्योंकि वो इंडिया में रहता है, साथ में दूसरा वो कांग्रेसी भी है।
ठीक है, मतलब आपको ढूंढना मुश्किल हो जाता ऐसा आदमी जो ये कहे कि मैं कांग्रेस का नहीं हूं। So it accommodated the revolutionary, conservative, pacifist, radical, extremist, moderates, right, left. मतलब देखो रिवॉल्यूशनरी यानी कि जो रिवॉल्यूशन मतलब एक आक्रामक सोच वाले, कंजर्वेटिव थोड़े से कम आक्रामक सोच वाले, पैसिफिस्ट जो लड़ाई झगड़े में बिलीव नहीं करते, रेडिकल, ठीक है, एक्सट्रीमिस्ट, मॉडरेट, राइट, लेफ्ट, यानी कि ये सारी आइडियोलॉजीज हैं अलग-अलग, विचारधारा जिसे हम कहते हैं। तो हर एक विचारधारा, हर एक सोच का व्यक्ति जो है कांग्रेस पार्टी में था। Congress became a platform for numerous groups and even political parties to take part in the national movement. Ideological currents present within the Congress uh, in pre-independence days, many organizations and parties with their own constitution were allowed to exist within the Congress. तो बेसिकली कांग्रेस के अंदर ही छोटी-छोटी बहुत सारी पार्टीज थी, ठीक है, उनका अपना ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर था, सब कुछ था, लेकिन वो कांग्रेस के ही अंदर थी, उन्होंने अपने आप को एक सेपरेट पार्टी नहीं बनाया हुआ था। तो कांग्रेस एक ऐसा प्लेटफॉर्म बन चुका था जिसमें आप कह सकते हो कि भाई जिसमें बहुत सारे ग्रुप्स और पॉलिटिकल पार्टीज जो थे वो एक साथ रहते थे, ठीक है। सो इस वजह से कांग्रेस सिस्टम हम कहते हैं। तो आप देख सकते हो फर्स्ट जनरल इलेक्शन में, सेकंड जनरल इलेक्शन में और थर्ड जनरल इलेक्शन में कांग्रेस का जो दबदबा था, कांग्रेस पार्टी का जो राज था ना भैया, वो किस तरीके से था भारत में, ठीक है। तो लोकसभा इलेक्शंस में तो कांग्रेस ने बहुत अच्छा हासिल किया ही वोट सीट, साथ में लोकसभा के स्टेट इलेक्शंस भी हुए थे, स्टेट में भी कुछ एक दो तीन स्टेटों को छोड़ के पूरे भारत में कांग्रेस पार्टी का ही दबदबा था। So that shows what, that shows era of one party dominance, जो कि इस चैप्टर में आप, जो इस चैप्टर का क्या है, टाइटल भी है, ठीक है। उन्नीस सौ सत्तावन में सेकंड जनरल इलेक्शन हुए, ठीक है। So this time the situation remained the same as the last time और कांग्रेस ने तीन सौ इकहत्तर सीटें जीत गई। पिछले में 364 था, अभी 371 हो गया, ठीक है। जवाहरलाल नेहरू दूसरी बार प्रधानमंत्री बने and the influence of Communist Party was visible and Congress could not form the government in Kerala. So Kerala में उन्नीस सौ सत्तावन में देश में पहली बार ऐसा हुआ कि कांग्रेस की सरकार नहीं आई और कम्युनिस्ट पार्टी की सरकार आई, ठीक है। तो कम्युनिस्ट पार्टी ने फर्स्ट इलेक्शन में भी सोलह सीटें लाके सेकंड नंबर में वो थी, यानी कि देश में कहीं ना कहीं कांग्रेस के बाद कम्युनिस्ट पार्टी का भी जो है वो इन्फ्लुएंस चाहे कम ही सही बट बढ़ रहा था और कम्युनिस्ट पार्टी जो है वो केरला की मतलब पार्टी थी, केरला बेस्ड पार्टी थी, तो उस वजह से कम से कम उन्होंने बाकी देश में ना सही बट केरला में तो अपना काम कर दिया और कांग्रेस को वहाँ पे हरा दिया। ठीक है, सो उन्नीस सौ सत्तावन में the Communist Party of India form the government in Kerala और मुख्यमंत्री कौन बना था? ई एस नंबूदरी पद। ठीक है, लेकिन उन्नीस सौ उनसठ में कांग्रेस की जो सेंट्रल गवर्नमेंट थी जवाहरलाल नेहरू की, उन्होंने आर्टिकल 356 का यूज करके प्रेसिडेंट रूल लगा दिया, जिसके ऊपर बहुत ज्यादा कंट्रोवर्सी हुई थी। ठीक है, तो ये सब प्रेसिडेंट रूल वगैरह आपने क्लास इलेवेंथ में जरूर पढ़ा होगा कि भाई प्रेसिडेंट रूल का किस तरीके से मिसयूज सरकार करती है, ठीक है, जो कि गलत है, नहीं करना चाहिए। उन्नीस सौ बासठ में तीसरा इलेक्शन हुआ इंडिया में, जिसमें अगेन कांग्रेस ने इजीली चुनाव जीत लिया और 361 सीटें हासिल की। जवाहरलाल नेहरू तीसरी बार देश के प्रधानमंत्री बने। तो चाहे फर्स्ट इलेक्शन हो, चाहे सेकंड इलेक्शन हो, चाहे थर्ड जनरल इलेक्शन हो, कांग्रेस ने तीनों में साढ़े तीन सौ से ऊपर सीटें हासिल की, 360 से भी ऊपर सीटें हासिल की। That shows the dominance. अब आप ये देख लो, फर्स्ट इलेक्शन कब हुआ? 52 में। कौन बना पीएम? नेहरू। 57 में भी नेहरू, 62 में भी नेहरू। ठीक है, 64 में नेहरू की डेथ हुई और 64 में शास्त्री बने, लाल बहादुर शास्त्री देश के पीएम बने, ये भी कांग्रेस पार्टी के ही थे। 66 में उनकी डेथ हुई और इंदिरा गांधी देश की प्रधानमंत्री बनी। ठीक है, देन 67 में इलेक्शंस हुए थे, वहाँ भी इंदिरा गांधी जीती, प्रधानमंत्री बनी। फिर 71 में फिर इंदिरा गांधी। ठीक है, देश में पहली बार अगर कांग्रेस पार्टी का प्रधानमंत्री नहीं बना था तो वो हुआ था 1977 में, मोरारजी देसाई, जो कि देश के बहुत बड़े उस समय नेता थे। पहले ये भी कांग्रेस पार्टी में ही थे, लेकिन बाद में इनके डिफरेंसेस हो गए और ये दूसरी पार्टी में चले गए और जनता पार्टी की देश में सरकार बनी थी। 1977 में देश में पहला नॉन कांग्रेसी पीएम बना था। तो सोच लो आप, कि बावन से कहानी शुरू हुई थी, 25 साल तक नॉन कांग्रेसी पीएम नहीं था। इतना मतलब कांग्रेस का दबदबा था, लोगों के मन में कांग्रेस की रिस्पेक्ट थी। ठीक है, अब 77 में बनने के बाद भी वापस 80 में इंदिरा गांधी बन गई, फिर उनकी डेथ हुई, 84 में राजीव गांधी बन गए। ठीक है, देन उसके बाद 10 साल खिचड़ी चली, बीच में अटल बिहारी वाजपेयी बने, फिर 10 साल मनमोहन सिंह बन गए 2004 से 14, और अब 14 से 24 तक मतलब नरेंद्र मोदी पीएम है। ठीक है, तो इसीलिए तो भाजपा बार-बार कहती है, बीजेपी वाले कहते हैं कि भाई इनको 70 साल दिए, हमको 10 साल तो दे दो, क्योंकि ज्यादातर तुम्हारी पार्टी का पीएम देश में रहा है आजादी के बाद से। ठीक है, 25 तो स्ट्रेट ये हो गया, 10 फिर मनमोहन सिंह यानी कि 35 हो गया, फिर उसके बाद आठ नौ साल इंदिरा गांधी राजीव गांधी के, तो 45 साल तो स्ट्रेट ऐसे ही निकल गए। ठीक है, 10 साल नरेंद्र मोदी के हटा दो और 10 साल बीच के ऐसे हटा दो, 20 साल आप हटा दो, तो टोटल 70-75 सालों में 45-48 साल कांग्रेस का ही देश में प्रधानमंत्री रहा। And that is the reason कि आज भी कांग्रेस पार्टी को ब्लेम किया जाता है for the problems that we have in our country. ठीक है, तो ये एक बैकग्राउंड आपको मैंने बताया है era of one party dominance का। तो आज का ये लेक्चर हम यहाँ पे करेंगे समाप्त। ठीक है, और मैं आपको अगली क्लास में बताऊंगा फैक्ट्स की दुनिया, और साथ ही साथ बच्चों कुछ एमसीक्यूज भी हम करेंगे, और उसके अलावा उसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल पार्टीज के बारे में हम डिस्कस करेंगे in the next lecture of Safal 2.0। So अगले लेक्चर का वेट करना, और इस लेक्चर में आपको अगर कोई भी डाउट है, कोई भी चीज आपको अगर नहीं समझ में आई है, कमेंट सेक्शन में प्लीज जरूर जरूर बताएं। और साथ ही साथ बच्चों एक और चीज, हार्ट भेज देना यार कमेंट्स में, दिल भेज देना अगर आपको लेक्चर पसंद आया। धन्यवाद, मिलूंगा आप सभी से बहुत जल्द इन द नेक्स्ट क्लास।